सरप्राइज सरप्राइज, बहुत ही अर्जेंट वीडियो आपके लिए। मेरे पास एक बहुत ही अर्जेंट खबर है जो अंदर से निकल कर आ रही है, जिसे आपको जानना बहुत ज़रूरी है। ज़्यादा समय लूँगा नहीं, पाँच मिनट में कोशिश करते हैं ख़त्म करने का। जो मेरे पास अपडेट है वो मैं आपको एक बार पहुंचा देता हूं और वो अपडेट यहाँ पर, और काफ़ी यहाँ पर आज आखिरी डेट है और काफ़ी गजब यहाँ पर हो गया है। जो अपडेट है वो है यहाँ पर IPO से रिलेटेड, POLICY BAZAAR के IPO से। अभी तक मैंने इसे यहाँ पर कवर नहीं किया था, आज लास्ट डेट है और कहानी में यहाँ पर ट्विस्ट आ गया है जो मैं आपको इस वीडियो में आगे यहाँ पर बताने वाला हूँ। सबसे पहले जो इशू साइज़ है, हमारा सबसे मेजर फोकस है, वो यहाँ पर 5700 करोड़ का है। देखिए, मेरा थ्योरी IPO में यही है कि अगर 2500 करोड़ से ज़्यादा का इशू साइज़ हो जाता है तो वो एक लॉन्ग टर्म IPO है जिसे आप यहाँ पर लंबे समय तक रख सकते हैं, और 2500 करोड़ से कम का इशू साइज़ है तो वो एक शॉर्ट टर्म IPO है जिसे आप एक महीने तीन महीने तक यहाँ पर रख सकते हैं। तो POLICY BAZAAR का IPO यहाँ पर 5700 करोड़ का, यानी कि ये एक लॉन्ग टर्म IPO है। और इसके साथ क्योंकि इशू साइज 5700 करोड़ का है, मेरा इशू साइज से IPO में एक और थ्योरी निकलता है कि अगर 2500 करोड़ से ज़्यादा का यहाँ पर इशू साइज़ है तो उसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है, यानी कि जो अनऑफिशियल मार्केट है उसमें जो उसका प्रीमियम है वो कम आएगा। उसके पीछे जो लॉजिकल रीज़न ये है क्योंकि इशू साइज़ कम रहता है तो उसे मैनिपुलेट करना आसान रहता है ऑपरेटर के लिए, लेकिन इशू साइज़ ज़्यादा रहता है तो उसे ऑपरेटर के लिए हिला पाना काफ़ी मुश्किल रहता है। आप यहाँ पर सीधा सीधा एग्जाम्पल से समझ सकते हैं कि अगर आप छोटी चीज़ों को ईजिली मैनिपुलेट कर सकते हैं कुछ पैसों के साथ में, लेकिन जो ऑलरेडी बहुत ही रेपुटेड है उसे आप पैसों के साथ हिला नहीं सकते। तो POLICY BAZAAR के केस में क्योंकि यहाँ पर इशू साइज 5700 करोड़ का है तो उसे ऑपरेट करना इतना आसान नहीं है। इस वजह से ग्रे मार्केट प्रीमियम अगर आप देखोगे तो फिलहाल यहाँ पर अगर आप देखोगे साढ़े नौ बजे के आसपास का, तो आपको दिखाई देगा यहाँ पर नौ सौ अस्सी रुपये का प्राइस है और नौ सौ अस्सी रुपये के प्राइस पे जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो तकरीबन 10-12% का यहाँ पर चल रहा है, यानी कि करेंटली जो स्टॉक है वो ग्यारह सौ रुपये के आसपास यहाँ पर चल रहा है। तो आपको 10 से 15% का लिस्टिंग गेन इस शेयर में, इस IPO में देखने को मिल सकता है, ऐसा अनऑफिशियल मार्केट बता रहा है। क्या सिर्फ अनऑफिशियल मार्केट को देख के ही हम यहाँ पर अप्लाई करें? आजकल एक फिलोसॉफी आ गई है कि जिसका अनऑफिशियल मार्केट में प्रीमियम 60-70% है उसमें हम अप्लाई करेंगे, जिसका कम है उसमें नहीं करेंगे। तो देखिए, ये एक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है हर एक निवेशकों को जानने के लिए कि अगर आप सिर्फ 60-70% वाले ग्रे मार्केट को देखकर अप्लाई करेंगे तो वो आपको समझना पड़ेगा छः महीने के बाद आप कहीं ना कहीं उससे हर्ट हो जाओगे, कहीं ना कहीं वही स्टॉक आपको यहाँ पर पैनिक देगा क्योंकि उसे ऑपरेट करना ईजी है। और POLICY BAZAAR का IPO अगर आप दूसरी तरफ देखोगे 10 से 15% का ग्रे मार्केट प्रीमियम दिखा रहा है। ठीक यहाँ पर जोमैटो की यहाँ पर याद आ जाती है हमें, ऐसा ही कुछ हमें देखने को मिला था। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि ये एक लॉन्ग टर्म IPO रहने वाला है। और जो खबर है मेरे पास, जो अपडेट है वो मैं अब आपको यहाँ पर बताता हूँ, जिसके लिए मैं URGENTLY वीडियो बना रहा हूँ। पिछले कुछ महीनों से आपने देखा होगा कि एफ जो है वो सेल कर रहे हैं, यानी कि जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है वो बाजार से निकल रहे हैं और जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर है वो खरीदारी कर रहे हैं। और ये एक ट्रेंड भी होता है, जब एफआईआई बेचते हैं डोमेस्टिक खरीदते हैं, डोमेस्टिक खरीदते हैं एफआईआई बेचते हैं, तो ये एक चलता रहता है यहाँ पर। तो अब हमें ऐसा लग रहा है कि जब एफआईआई बेचना चालू करेंगे तो डीआईआई यहाँ पर खरीदना चालू करेंगे जो कैश को होल्ड करके यहाँ पर रखे थे। तो जो मेरे पास न्यूज़ ये है कि POLICY BAZAAR के IPO में, इसलिए आखिरी दिन वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि POLICY BAZAAR के IPO में इंसाइडर खबर है कि बहुत सारे म्यूचुअल फंड्स काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट यहाँ पर दिखा रहे हैं। जितने भी फंड मैनेजर है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट यहाँ पर दिखा रहे हैं और वो अपने प्लान ऑफ एक्शन में POLICY BAZAAR को रखे हुए हैं। अगर आप एंकर इन्वेस्टर्स भी देखेंगे कि किस प्रकार से इसमें पैसा लगाए हैं तो इसमें एक्सिस म्यूचुअल फंड्स के बहुत सारे फंड्स हैं जिन्होंने इसमें पैसा लगाया है। ए बी एस एल के बहुत सारे, आदित्य बिरला के बहुत सारे फंड्स हैं जिसमें इसमें पैसा लगाया है। पाँच छः फंड से ज़्यादा फंड है यहाँ पर और ये एक बहुत बड़ी बात होती है। इसके साथ टैक्स सेवर फंड्स ने भी यहाँ पर POLICY BAZAAR में पैसा लगाया है, जबकि तीन साल का आपको पता होगा कि एक इन्वेस्टर के लिए लॉक इन रहता है POLICY BAZAAR में। और अगर आप देखोगे कोटक के भी बहुत सारे म्यूचुअल फंड्स ने, स्कीम्स ने इसमें यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करा है और मिराए ने भी यहाँ पर इसमें इन्वेस्टमेंट किया है। तो ये एक अपडेट है जो आपको पहचान बताना था कि ये एक प्लान ऑफ एक्शन में है जितने भी फंड मैनेजर्स हैं उनके। हाँ, अब ऐसा नहीं है कि म्यूचुअल फंड्स ने अगर खरीदना चालू कर दिया तो ज़रूरी है कि शेयर बढ़ेगा। शेयर जो है वो SHARE MARKET पे डिपेंड करता है कि मार्केट में कितनी वॉलेटिलिटी है, मार्केट यहाँ पर ऊपर जा रहा है या फिर नीचे जा रहा है। क्यों बड़े प्लेयर यहाँ पर इस पे अपना रुझान दिखा रहे हैं ये भी आपको समझना पड़ेगा। देखिए जो बातें हो रही है वो हो रही है, एक सबसे बड़ा माइंड में डाउट है, क्या ये मेरे लिए भी डाउट है, क्या ये मोनोपोली क्रिएट कर रहा है। देखिए जो बिजनेस मॉडल है वो काफ़ी सिंपल है। देखिए ये एक आप insurance को कंपेयर कर सकते हैं, आप कंपेयर करने के बाद आपको जो पसंद है उसमें से आप अपना ऑनलाइन insurance पिक करके इसमें POLICY BAZAAR के थ्रू ले सकते हैं। तो ये एक बिजनेस मॉडल है। India का पहला ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप अलग-अलग insurance को कंपेयर करके अपने पसंद का सबसे सस्ता या सबसे अच्छा insurance पिक करके ले सकते हैं। ये एक बिजनेस मॉडल हमारे सामने आता है। मोनोपोली क्या है कि मोनोपोली है कि इसका कोई कंपटीशन नहीं है, ना तो बाजार में कोई लिस्टेड कंपटीशन है, ना तो वैसे भी कोई कंपटीशन दिखाई दे रहा है। अलग-अलग insurance कंपनीज है लेकिन वो कोई कंपैरिजन नहीं देती है या वो अलग-अलग चीज़ नहीं, आप उसी में जाओगे तो आपको उसी को लेना पड़ेगा। ये आपको एक ऑप्शन देता है कि आप चुनिए खुद से। तो क्या ये मोनोपोली क्रिएट कर रहा है, ये सबके मन में डाउट है। वैल्यूएशंस जो है यहाँ पर नो डाउट पिछले तीन महीने से यहाँ पर, पिछले तीन साल से कंपनी बिजनेस जो है वो लॉस में है, लेकिन रेवेन्यू अच्छा बना रहा है और रेवेन्यू में ग्रोथ हमें दिखाई दे रहा है। तो ये एक टोटली फ्यूचर ग्रोथ वाला प्लान है कि यहाँ पर सारे के सारे लोग फ्यूचर के तरफ ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं कि फ्यूचर यहाँ पर हो सकता है हमें पोटेंशियल दिखाई दे और यहाँ पर वैल्यूएशंस पे कम भाव दे रहे हैं। अगर ये मोनोपोली है, मार्केट इसे मानता है कि ये मोनोपोली बिजनेस है तो ये अच्छा परफॉर्म करेगा, और मार्केट अगर नहीं मानता कि ये मोनोपोली बिजनेस है तो फिर यहाँ पर अटक सा यहाँ पर जाएगा। ये मेरा क्लियर कट ओपिनियन है POLICY BAZAAR के लिए। लास्टली, अप्लाई करे या ना करे, क्लियर कट ओपिनियन POLICY BAZAAR के IPO में आपके लिए, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। यहाँ पर याद रखिए इशू साइज 250 करोड़ से ज़्यादा है, 2500 करोड़ से माफ़ करिएगा, तो ये ऑलरेडी एक लॉन्ग टर्म है। इसके साथ दूसरा चीज़, आप अगर अप्लाई करेंगे लॉन्ग टर्म के लिए तो आपको ध्यान में रखना है इसका पीई रेशो, कब कंपनी कब बिजनेस प्रॉफिट में आता है, उसका ईपीएस क्या आता है और उसके बाद पी क्या आता है। अगर पी कम में आता है तो डबल होने के चांसेस हो जाएंगे, पी बहुत ही ज़्यादा ओवर रेटेड आता है तो फिर आपको ये भी यहाँ पर एक देखना पड़ेगा, जो एक रिस्क रिस्क फैक्टर हमारे लिए यहाँ पर निकल कर आता है। इसके साथ अगर आपकी एज एज ध्यान से सुनिए, अगर आपकी एज 18 से 25 है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इनफैक्ट 30 तक है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये एक टेक्नोलॉजिकल है, एक फ्यूचरिस्टिक बिजनेस है कि आप insurance को कंपेयर करके ले सकते हैं। तो अगर आप एक यंग डायनामिक है और लंबे समय तक होल्ड कर सकते हैं 10-20 साल के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए, तो ये अगर मोनोपोली साबित होता है मार्केट में तो ये ज़बरदस्त तरीके से आपके लिए पैसा बनाकर दे सकता है। तो अगर आपकी एज 18 से 30 है, आपका रिस्क टेकिंग कैपेसिटी ज़्यादा है, तो आप इस IPO में लंबे समय के लिए ज़रूर से अप्लाई करें और देखने की कोशिश करें कि क्या मोनोपोली क्रिएट हो रहा है या नहीं हो रहा है। मैं खुद देखूंगा कि ये मोनोपोली क्रिएट कर रहा है या नहीं कर रहा है। आफ्टर लिस्टिंग भी आप ले सकते हैं अगर आपको लगता है कि हाँ बिजनेस यहाँ पर मोनोपोली क्रिएट कर रहा है, तो आपकी एज अगर 18 से 30 है, वैल्यूएशंस कम मैटर करेंगे, आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एक एग्रेसिव इन्वेस्टर है 30 के बाद तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ये था मेरा clear cut opinion POLICY BAZAAR को लेकर। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को यहाँ पर लाइक जरूर करिएगा और ऐसे इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला वीडियो यहाँ पर जल्दी आ रहा है कि मैं कौन से शेयर खरीदने वाला हूँ दिवाली में। होप सो आप सबको यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त एक्साइटमेंट हो और वो वीडियो, अगला वीडियो आपके लिए यहाँ पर आएगा और आप बने रहें ऐसे ही और बेल आइकन को दबा दें ताकि वो वीडियो आपसे यहाँ पर थोड़ा सा भी मिस ना हो।